इंग्लैंड के खिलाफ खेले जाने वाले तीन मुकाबलों की T20 सीरीज के लिए टीम इंडिया का हुआ ऐलान। Hardik पांड्या बने टीम के कप्तान तो वहीं पर रोहित शर्मा, ViratKohli समेत सात दिग्गज खिलाड़ी हुए टीम से बाहर। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर हमारे चैनल Dev Cricket में। इंग्लैंड के खिलाफ खेले जाने वाली T20 सीरीज के लिए टीम इंडिया का ऐलान हो चुका है, जहां पर टीम की कप्तानी Hardik पांड्या करते हुए दिखेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि यह तीनों मुकाबले कब खेले जाएंगे और कितनी बजे खेले जाएंगे, इन मुकाबलों का आयोजन कहां पर होने वाला है। इसके अलावा हम बताएंगे कि टीम इंडिया की स्क्वाड क्या होने वाली है, यानी कि किन किन दिग्गज खिलाड़ियों को यहां पर टीम इंडिया की स्क्वाड में हिस्सा मिलने वाला है, तो कौन कौन से खिलाड़ी इस सीरीज से बाहर हुए हैं, इसके बारे में तमाम जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे। तो दोस्तों, ये सब जानने के लिए बने रहे इस वीडियो के आखिर तक। और साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा ले और साथ ही साथ इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दे अगर आप भी चाहते हैं कि टीम इंडिया इंग्लैंड दौरे पर शानदार परफॉर्मेंस करे तो। तो दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच तीन मुकाबलों की T20 सीरीज खेली जानी है, जिसके लिए टीम इंडिया का ऐलान हो चुका है, जहां पर टीम इंडिया में कई ऐसे दमदार खिलाड़ी मौजूद है जो यहां पर शानदार परफॉर्मेंस करके दिखा सकते हैं। हालांकि सभी युवा खिलाड़ी यहां पर टीम की स्क्वाड में हमें खेलते हुए दिखेंगे और इंग्लैंड के खिलाफ हमें शानदार परफॉर्मेंस भी कर सकते हैं। वहीं पर दोस्तों, हम उन खिलाड़ियों की बात करें जो हमें इस सीरीज में का हिस्सा बनते हुए नहीं दिखेंगे, तो इनमें सबसे बड़ा नाम आता है यहाँ पर कप्तान रोहित शर्मा का, जो कि यहाँ पर हमें खेलते हुए नहीं दिखेंगे। तो इनके साथ ही KLRahul, ViratKohli, ऋषभ पंत और श्रेयस अय्यर जैसे दिग्गज खिलाड़ी भी हमें इस सीरीज में नहीं दिखने वाले हैं। इनके अलावा गेंदबाजियों की हम बात करें तो गेंदबाजी में जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद शमी, शार्दुल ठाकुर और मोहम्मद सिराज भी यहाँ पर टीम इंडिया की स्क्वाड का हिस्सा नहीं होने वाले हैं। यानी कि इन दिग्गज खिलाड़ी जो कि हमें ये खतरनाक खिलाड़ी जो कि शानदार परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो ये हमें टीम इंडिया की स्क्वाड में नहीं दिख रहे हैं। तो इनकी जगह पर यहाँ पर कई युवा खिलाड़ियों को मौका मिलने वाला है जो इंग्लैंड दौरे पर शानदार परफॉर्मेंस करते हुए अपने आप को टीम में शानदार जगह बना सकते हैं। तो ऐसे में इन युवा खिलाड़ियों के पास अपने आप को साबित करने का एक शानदार मौका होने वाला है। तो चलिए दोस्तों, अब हम जान लेते हैं हम इन तीनों T20 मुकाबलों के पूरे शेड्यूल के बारे में। तो आखिरकार यह मुकाबले कब शुरू होंगे और कहाँ खेले जाएंगे। तो दोस्तों, इस सीरीज का पहला T20 मुकाबला खेला जाएगा 7 जुलाई को, जो कि शुरू होगा भारतीय समयानुसार सुबह 11 बजे और यह मुकाबला खेला जाएगा साउथैम्पटन में। वहीं पर दूसरा T20 मुकाबला खेला जाएगा बर्मिंघम में, जो कि 9 जुलाई को खेला जाएगा और इस मुकाबले की शुरुआत भारतीय समयानुसार शाम को 7 बजे शुरू होगी। वहीं पर तीसरा T20 मुकाबला खेला जाएगा 10 जुलाई को। इस मुकाबले की शुरुआत सुबह 11 बजे शुरू होने वाली है, यानी कि दो मुकाबले सुबह 11 बजे शुरू होंगे, वहीं पर एक मुकाबला शाम को 7 बजे शुरू होगा। वहीं पर इस मुकाबले में सीनियर खिलाड़ियों की हम बात करें जो कि हमें खेलते हुए नहीं दिखेंगे, क्योंकि ये सभी खिलाड़ी टेस्ट मुकाबले खेलने वाले हैं, यानी कि भारतीय टीम इंग्लैंड के खिलाफ रीशेड्यूल हुआ पांचवा टी मुकाबला शुरू होगा एक जुलाई को, जो कि चलेगा पाँच जुलाई तक। तो ऐसे में यहाँ पर टीम इंडिया के लिए दो दिन बाद ही खिलाड़ियों का रिकवर होना आसान नहीं होगा और टेस्ट से सीधा टी में अपने आप को डालना भी काफ़ी मुश्किल होता है। तो ऐसे में यहाँ पर टीम इंडिया के कई सीनियर खिलाड़ी हमें खेलते हुए नहीं दिखने वाले हैं, जबकि सभी senior players one day series में हमें खेलते हुए दिखेंगे। वनडे सीरीज़ के मुकाबले खेले जाएँगे 12 जुलाई, 14 जुलाई और 17 जुलाई को। तो इन तीनों मुकाबलों में हमें रोहित शर्मा, ViratKohli एक साथ खेलते हुए दिखेंगे, जबकि टी ट्वेंटी मुकाबले में Hardik पांड्या टीम की कप्तानी करते हुए दिखेंगे। यानी कि Hardik पांड्या पर यहाँ पर बड़ी ज़िम्मेदारी होने वाली है टीम की। तो वहीं पर चलिए दोस्तों, अब हम जान लेते हैं यहाँ पर टीम इंडिया की पूरी स्क्वाड की आखिरकार किस स्क्वाड के साथ टीम इंडिया यहाँ पर मैदान पर उतर रही है। तो टीम की कप्तानी Hardik पांड्या करने वाले हैं, तो वहीं पर वॉइस कैप्टन की भूमिका भुवनेश्वर कुमार निभाएँगे, जिनके पास अच्छा खासा अनुभव भी है टी ट्वेंटी का। तो वहीं पर शानदार बल्लेबाजी करके दिखा सकते हैं यहाँ पर ऋतुराज गायकवाड़ और ishankishan, जो भी टीम इंडिया की स्क्वाड का हिस्सा है। तो वहीं पर सबसे बड़ा रोल रहने वाला है यहाँ पर सूर्य कुमार यादव का। तो साथ ही साथ संजू सैमसंग, राहुल त्रिपाठी, दीपक हुड्डा, वेंकटेश अय्यर भी शानदार परफॉर्मेंस कर सकते हैं। तो वहीं पर इसके अलावा शानदार फिनिशर का रोल निभा सकते हैं दिनेश कार्तिक। तो वहीं पर यहाँ पर अक्षर पटेल भी शानदार परफॉर्मेंस करके दिखा सकते हैं बल्लेबाजी में। वहीं पर गेंदबाजी की हम बात करें तो गेंदबाजी में आवेश खान, हर्षल पटेल, उमरान मलिक, अर्शदीप सिंह, युजवेंद्र चहल और रवि बिश्नोई भी टीम इंडिया का हिस्सा है, जो यहाँ पर काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस करके दिखा सकते हैं। यानी कि जो टीम आयरलैंड के खिलाफ T20 सीरीज खेलने उतरेगी, वहीं इंग्लैंड दौरे पर भी शानदार परफॉर्मेंस करने के लिए उतरने वाली है। यानी कि जो टीम आयरलैंड के खिलाफ खेलेगी वहीं इंग्लैंड दौरे पर भी उतरती हुई दिखेगी टीम। हालाँकि इस सीरीज से पहले टीम इंडिया दो अभ्यास मुकाबले भी खेलने वाली है इंग्लैंड के खिलाफ। तो आपको क्या लगता है दोस्तों कि इस स्क्वाड के साथ टीम इंडिया इस इंग्लैंड दौरे पर शानदार परफॉर्मेंस कर सकती है और किन दिग्गज खिलाड़ियों को यहाँ पर टीम इंडिया की स्क्वाड में और हिस्सा होना चाहिए? आप हमें अपनी महत्वपूर्ण राय कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए।